नमस्कार दोस्तों इस विडियो में हम डिसकस करेंगे कि विटकोरिज D3 सैशे का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है। विटकोरिज D3 सैशे को कैसे लेना चाहिए और विटकोरिज D3 सैशे की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। और यहां भी डिसकस करेंगे कि विटकोरिच D3 सैशे को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। विटकोरिच D3 एक ब्रैंड नेम है। विटकोरिच D3 सैशे के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन कॉलिकलसिफेरॉल 60,000 इंटिनाशनल यूनिट होता है। विटकोरिच D3 सैशे का उप्योग शरीर में विटामिन D की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है। शरीर में विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है। क्योंकि विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है। और शरीर में विटामिन D की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है, जिसकी वज़ा से शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है. हमारे शरीर में दातों और हड्डियों को मजबूर बनाए रखने के लिए कैल्शियम के साथ साथ विटामिन दी भी बहुत ही जरूरी होता है हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दातों में स्टोर होता है और बचा हुआ एक परसेंट हमारे बलड में होता है। जब हमारे बलड में कैल्शियम की कमी हो जाती है। तब हमारा शरीर हड्डियों और दातों से कैल्शियम लेने लग जाता है। जिसकी वज़े से धीरे धीरे हड्डियां और दांत कमजोर होने लग जाते हैं। हड्डिया कमजोर होने की वज़ा से हड्डियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है। कैल्शियम और विटामिन D की कमी की वज़ा से दांतों की जड़े कमजोर हो जाती है। और दांत भंगुर होकर तूटने लगते हैं। और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है। या लंबा समय लग सकता है। बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है। और शरीर में कैल्शियम और विटामिन D की कमी होने पर शरीर की हड्डियों और जोडों में दर्थ रहने की समस्या भी हो सकती है। इसके अलावा ओस्टियो मालेसिया होने पर ओस्टियो पोरोसिस होने पर या बच्चों में रिकेट्स होने पर भी डॉक्टर विटकोरिच D3 सैशे को लेने की सला दे सकता है। रिकेट्स होने पर बच्चों की हड्डिया कमजोर होकर तेडी मेडी हो जाती है और औस्टियो मालेसिया होने पर हड्डिया कमजोर हो जाती है और शरीर के जोड़ों हड्डियों व मासपेशियों में दर्थ रहने की समस्या हो जाती है। किडनी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में कैल्शियम और विटामिन D की कमी को होने से रोकने के लिए भी डॉक्तर विटकोरिच D3 सैशे को लेने की सलाह दे सकते हैं. मा का दूद पीने वाले छोटे बच्चों में विटामिन D की कमी हो सकती हैं. क्योंकि मा के दूद में विटामिन D की मात्रा बहुत कम होती हैं. इसलिए मा का दूद पीने वाले बच्चों में विटामिन D की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्तर विटामिन D और कैल्शियम की दे सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो सही डोज में विटकोरिज डीतरी सैशे को लेने के बात कोई असामान्य लक्षन होता है। तो आपको तुरन्त ही डौक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। ज्यादा दोज में विटकोरिज D3 सैशे को लेने की वज़़ से शरीर में विटामिन D और कैल्शियम का स्तर अधिक हो सकता है शरीर में विटामिन D और कैल्शियम का स्तर ज्यादा होना भी नुकसान दायक होता है अब हम डिसकस करेंगे कि विटकोरिज D3 सैशे को कैसे लेना recommended होता है विटकोरिच D3 सैशे को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है लेकिन विटकोरिच D3 सैशे को खाना खाने के बाद लेना ज्यादा अच्छा होता है विटकोरिच D3 सैशे को शाम के समय दूद में मिला कर लेना recommended होता ह आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर विटकोरिच D3 सैशे को सब्ता में केवल एक बार ही लेने की सला देते हैं और 8 सब्ता तक लगातार लेने की सला दे सकते हैं। की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको विटकोरिच D3 सैशे को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की विटकोरिच D3 सैशे को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। विटकोरिच D3 सैशे को लेने के बाद यदि आप लैबोरेटरी में कोलेस्ट्रॉल की जाच करवाते हैं तो कोलेस्ट्रॉल टेस्ट के परिणाम प्रभावित हो सकते हैं। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ज्यादा दोज में विटामिन D को लेना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कम दोज में विटामिन D के सप्लिमेंट्स लेने की सला दे सकता है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और कर लेना और अगर आपका विटकोरिच D3 सैशे से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं